पाठ ग्यारह, वर्षा जल का संग्रहण। दृश्य एक, विक्रम ने बेताल का हाथ कसकर थाम रखा है। बेताल उसकी पीठ पर सवार है। बेताल, तू मेरा पीछा छोड़ दे विक्रम, मैं तेरे हाथ नहीं आने वाला। विक्रम, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा बेताल, तू मुझे हर बार धोखा देकर चला जाता है, लेकिन मैं तुझे इस बार नहीं छोड़ूँगा। बेताल, विक्रम, रास्ता बहुत लंबा है, इसलिए रास्ता काटने के लिए मैं तुझे एक कथा सुनाता हूँ। कथा सुनाने के पहले यदि तुम कुछ बोले तो मैं तुझे छोड़कर चला जाऊँगा। विक्रम, ठीक है बेताल। बेताल तो सुन, आज तुझे एक गाँव में ले चलते हैं। दृश्य दो, गाँव में अकाल पड़ा हुआ है, पानी की बहुत समस्या है। लोग एक जगह इकट्ठे होकर पानी के सरकारी टैंकर का इंतज़ार कर रहे हैं। श्यामलाल, अरे भाई, काफ़ी समय हो गया है, पता नहीं पानी का टैंकर अभी तक क्यों नहीं आया। रामकिशोर, रास्ते में कहीं दूसरे गाँव वालों ने खाली करवा लिया होगा। गाँव वाले चिंतित हो जाते हैं। वे बादलों की तरफ़ देखकर प्रार्थना करते हैं। ग्रामवासी, मेह बाबा जल्दी आ जा। रामकिशोर, मेह बाबा तो हर वर्ष आते हैं, पर जब तक वर्षा रहती है तब हम अपने घरों में पानी के मटके भरकर रखते हैं, परंतु वर्षा खत्म होने के बाद वही स्थिति हो जाती है। श्यामलाल, अब तो इस पानी की समस्या पर गंभीरता से सोच विचार करना होगा। रामकिशोर, वो कैसे? श्यामलाल, इसके लिए हम सबको वर्षा होने पर उसके पानी को इकट्ठा करके रखना होगा। यही पानी बाद में हमारे काम में आएगा। रामकिशोर, इसके लिए क्या करना होगा? श्यामलाल, अरे भाई, अपने गाँव का पोखर है ना, उसकी सफ़ाई करनी होगी। यही तालाब बारिश के पानी से लबालब भर जाएगा, तब बाद में यह हमारे काम में आएगा। एक ग्रामीण, इसके लिए पैसे कौन देगा? श्यामलाल, यह तो अपना खुद का काम है, अपने काम के लिए कैसा पैसा? रामकिशोर, हाँ हाँ, मुझे याद है, मेरे दादाजी कहते थे कि गाँव वाले हर अमावस्या व पूर्णिमा को जल स्रोतों की सफ़ाई हेतु श्रमदान किया करते थे, ताकि वर्षा ऋतु में तालाब में ज़्यादा पानी आ जाए। श्यामलाल, तो अभी चलते हैं और पोखर की सफ़ाई करते हैं। दृश्य तीन, गाँव वाले गैंती फावड़ा लेकर पोखर की तरफ़ जा रहे हैं। दूसरी ओर से जल चेतना रैली आ रही है। लोगों के हाथ में तख्तियाँ हैं। तख्तियों पर जल बचाओ, वर्षा जल का संग्रहण करो आदि नारे लिखे हैं। बेताल बोल उठता है, बेताल, मैं भी रैली में शामिल होने जा रहा हूँ। विक्रम, तू बहुत समझदार है ना? बेताल, देखो विक्रम, गाँव वालों को रैली वाला एक आदमी कुछ समझा रहा है। वह एक सामाजिक कार्यकर्ता है। विक्रम, क्या समझा रहा है? बेताल, तू खुद सुन। कार्यकर्ता वर्षा जल के संग्रहण के बारे में बता रहा है। कार्यकर्ता, देखो भाई, वर्षा का जल बहुत अनमोल है। इसकी हर बूंद को बचाना चाहिए। श्यामलाल, देख नहीं रहे हो हम पोखर की सफ़ाई कर रहे हैं। कार्यकर्ता, यह तो बहुत ही अच्छा है, पर इसके अलावा भी बहुत सी चीज़ें हैं। विक्रम, बेताल से, सुना बेताल, यह आदमी कितनी अच्छी बात बता रहा है। इससे तो इस गाँव वालों की हमेशा के लिए पीने के पानी की समस्या खत्म हो जाएगी। बेताल, तू भूल गया है कि मैंने कहा था कि तू बोलेगा तो मैं चला जाऊँगा। विक्रम, मैं चला। हा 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 हा। विक्रम, बेताल रुक जा, बेताल रुक जा। आवाज़ देता है। इधर गाँव वाले गाते हैं। ग्रामवासी, पानी बचा ले बचा ले, पानी है अनमोल रे भैया, इसको ना तू व्यर्थ बहाना, बिन पानी जीवन है सूना, बरसात के पानी को तुम इकट्ठा कर सकते हो भैया, ले लो फिर उसको काम में भैया, पानी बचा ले बचा ले, पानी है अनमोल रे भैया। जैसे ही गाना खत्म होता है, विक्रम भी वहाँ से चला जाता है।